हेलो एवरिवन, मेरा नाम सुम्रन गुसाई है और मैं DPMI दहरदून से काड़ी के टेक्निशन की स्टूटेंट हूँ आज मैं आपको फर्स्ट एट किट के बारे में बताऊंगी सबसे पहले हम यह जानेंगे कि फर्स्ट एट क्या होता है फर्स्ट एट का मतलब है प्रात्मिक उपजाड जिसे हम घर पर चोटी मोटी चोड लगने पर कर सकते हैं अब हम यह जानेंगे कि फर्स्ट एट किट में हमें किन-किन चीज़ों की जरुरत होती है अब हम जानेंगे कि एक फर्स्टेट किट के अंदर हमें किन-किन चीज़ों की जुरुरत होती है एंटिसेप्टिक लिक्विड जिसे हम सैवलॉन भी कहते हैं जिसे हम एरिया को जहां पर चोड़ लगिया उस एरिया को क्लीन करने के लिए यूज करते हैं कॉर्टन या फिर गॉज उस एरिया को क्लीन करने के लिए जहां पर चोड़ लगी है एंटिसेप्टिक ओइंट्मेंट पेन रिलीफ जेल बर्न हील क्रीम जिसका इसतमाल हम छोटे मोटे जलेवे घाउप के लिए करते हैं बैंडिज जिस हम नॉर्मली पट्टी भी कहते हैं माइक्रोपोड या डॉक्टर टेप सीजर या कैची पट्टी को काटने के लिए विक्स और ओरस ओरल रियाइडरेशन सॉलूशन जैसे कि कभी लूज मोशन वागरा लगते हैं तो उस टाइम ये यूज होता है बैंडिज जिसे कभी छोटे कट जाता है उसके लिए यूज करता है और डेटल सोप हैंड वाश कर ले अब हमारा फरस्टेट बॉक्स बन कर त्यार है हर किसी के घर में फरस्टेट बॉक्स होना बहुत जरूरी है तो इसलिए आप अपने घर में एक फरस्टेट बॉक्स जरूर रखें वीडियो देखने के लिए थैंक यू डॉक्टर्स को लोग भगवान का रूप मानते हैं लेकिन डॉक्टर्स की असली ताकत होती है उनका सपोर्टिंग स्टाफ और पिछले 20 सालों से डीपी एमाई तयार कर रहा है दुनिया के सबसे बहतरीन पैरामेडिकल प्रोफेशनल्स जिन पे बड़े से बड़े हॉस्पिटल्स और डॉक्टर बरोसा करते हैं इसलिए तो आज डीपी एमाई के पास आउट देश-विदेश के बैतरीन हॉस्पिटल्स में नामी डॉक्टर्स के साथ में काम कर रहे हैं जिपी एमाई सम्मान के साथ सुनिष्चित रुजगार